उन्सान की जिन्दगी की किमत क्या है? इस रिपोर्ट को गौर से देखिए हम आज आपको लाइब दिखाएंगे इन्सान की कीमत आज सुबह ही हमें हमारे सोर्च से खबर मिला और हम तूरंद ही निकल गए उस खबर के पीछे वहाँ जाकर देखा तो हमें कोई नहीं मिला आपकी जानकारी के लिए बता दूँ ये कोई दूर दराज की गाउं नहीं है बल्कि उम्रांसो के सेंटर में बसा नेक को कॉलनी है बाद में परोसियों से हमें पता चला कि यहां किसी क्वार्टर में किसी का लाथ उने का सक है हमने तूरंद महाल को समझा और हमने पुलिस को खबर किया अब सुनिये विस्तार से परोसियों ने और नेको अथरोटि ने तूरंद ही उनके समाज के लोगों को दुरघटना की जानकारी दी लेकिन कई घंटे बीट जाने के बाद भी उनके समाज की ओर से कोई भी लोग इस स्थान पर मौजुद नहीं हुए इस इनसान का नाम जाबा है हम मीडिया कर्मी भी वहां काफी दिर तक इंतजार करते रहें कि कोई ओठोरिटी के लोग आएंगे और इस लास को इस क्वार्टर से बाहर निकालेंगे पर ऐसा हुआ नहीं हमने जब लोगों को पूछा कि आपने पुलिस को इंफरमेशन क्यों नहीं दिया तब उन्होंने बताया कि उनके समाज के लोगों ने ये मना किया है कि पुलिस को अब इंफरमेशन ना दे ताकि पहले वो लोग आये और रिती रिवाज अपना पुरा कर पाए पर ऐसा भी नहीं हुआ आप इस फोन कोल को सुनिए आप इसलिए हम आपको बोला है आप लोग आईए आप लोग गाउं का कोई एक आडमी होने से आप लोग का साथ वे रहन से हम लोग का नेपको का आडमी रहेगा शिगोर्टी रहेगा आडमी रहेगा इसका बार आगे बारेगा काम आप लोग एक आडमी सुब्य से अभी टोक इंतेजार में है कोई नहीं आया आखिरकार लंबी इंतेजार के बाद पुलिस आई और पुलिस ने मोड़ चाहिए का संभाला तक अचाहिं कि अचाहिए प्रिटाए अचाहिए फैसी कि अचिया आज अचिया हुआ कर और दो दो अचिया है अचिस अचाहिए पस सोते सोते गुजर गया जाबा आज यह अजीव लगा जाबा के गाउवालों को जानकारी देने के तीन घंटे बाद तक कोई भी लोग वो सिस्थान पर हाजर नहीं हुए उल्टा तीन घंटे के बाद जाबा को वो पहचाने से भी माना कर रहे थे आज आज आपको यह दिखाने के लिए था कि आज इंसान की कीमत क्या है